हैं हेलो गाइज वंकम की यूटुब चैनल चलो आज सिखते हैं हम कुछ न्यू टेक्निक जétais लिए अगर हमको प्रॉपर तरिके से बनाना है हृस बस्टार्इल करते हैं तो स्टार्ट करने से पहले हमको क्या करना जोरी है वह तो आज हम सिखेंगे, चलो स्टार्ट करते हैं। तो जब स्टार्ट करते हैं, तो हमें पशले since pixel निकल देना है है। अभी हम सैंटर फाटेशन निकाल देंगे. सैंटर पाटेशन निकलने के बारें यहरड़ी से सती करें। और पाटेशन निकालना है अपको। जब आप पार्टेशन निकाल के अगर हैस्टाइल करोगे तब ही आपका हैस्टाइल जो है वो प्रॉपर तरीके से होगा यह साइट पार्टेशन भी हमने निकाल दिया है उसके बाद में कि इछे के बाद जो है उसको अपके लगा कैसे कोणी बना के रख दिजए दिन उसके बाद में है कि होटे चोटे सेक्षन निकाल ला है इस तरह से अभी हमने यह सेक्षन निकाल दिया है सेक्षन के बाद में यह मेरे का सभी आइकॉनिक ब्राइंट का क्रिंपर है आप अच्छे ब्राइंट का यूज करोगे तो आपका रिजर्ट भी अच्छा आएगा यह का जो है यह के अकॉर्डिंग आपको टेंपरेचर सेट करना है आइकॉनिक में जैसे 180 से स्टार्टिंग तो 230 तक इसका टेंपरेचर सेट रहता है अगर बाल आपके नॉर्मल है तो आप नॉर्मल टेंपरेचर रख सकते हो जैसे 200 वगरा और एकदम से पतले बाल है तो उसको आप 230 मतलब आस्ट वाला रख सकते हो उससे क्या होगा कि आपकी हेर्स को गाल्योम आजाएगा स्टाइट पर्टेशन निकाल दिया है उसके बाद में थोड़े थोड़े सेक्षन लेना है सेक्षन निकालने के बाद में जब आप स्टार्ट करते हो क्रिंपिंग करना तो यहां से स्क्याल्प को ना लगे इसका ध्यान रखना है स्टार्ट करते टाइम ऐसे बालों को उपर से रखके मशीन को प्रेस करके फिर नीचे लाना है इस तरह नीचे लाने के बाद फिर आप नीचे ऐसे प्रेस करते हुए लाच तक आप लेकिया सकते हो यह देखिए इस तरह प्रेंपिंग किया तो बालों को जो है वह वाल्यूम आता है इस तरह से थोड़े थोड़े सेक्षन निकालके हमें यहां से जितना हमने पाटेशन निकाला है वह पूरे बालों को हमें क्रिंपिंग करना है इससे अपनी जो हैस्टाइल होगी वह प्रॉपर तरीके से होगी जो भी हमको वेरियेशन करना है वह प्रॉपर तरीके से हम निकाल सकते हैं वेरिशन दे सकत झाल झाल अब हमने पूरे बालों को क्रिंपिंग कर दिया है आप देख सकते हो कि क्रिंपिंग करने से इनके बालों में कितना वॉल्यूम आ चुका है और इनके बाल जो है वो पूरे लाइट वेट हो चुके है